हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए railway model set number five. अगर आपने पीछे के चार मॉडल सेट नहीं देखे हैं तो वो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, क्योंकि ये सारे मॉडल सेट नए पैटर्न पे आधारित हैं और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने चरण पादुका पहल की शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश। देखिए ये जनरली मध्य प्रदेश में इंदौर पुलिस के द्वारा स्टार्ट किया गया है और इस चरण पादुका योजना में है क्या कि जो कोरोना महामारी के चलते जो लोग पैदल अपने घर की ओर मूवमेंट कर रहे हैं, वैसे लोगों जो लोग खाली पैर हैं उनको चप्पल या जूते मुहैया कराना ही चरण पादुका योजना है। ठीक है, अगर बात हम यहाँ पे उत्तर प्रदेश की करते हैं तो उत्तर प्रदेश से एक इंपॉर्टेंट याद प्रोजेक्ट याद रखिएगा जो कि है दस्तक अभियान। बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है दस्तक अभियान किस राज्य से संबंधित है, तो वो हो जाएगा यूपी। साथ ही साथ एक और याद रखिएगा वो है कन्या सुमंगला योजना, कन्या सुमंगला योजना। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे महाराष्ट्र की करते हैं तो महाराष्ट्र से एक याद रखिएगा प्रोजेक्ट चूल्हा, महाराष्ट्र से याद रखिएगा प्रोजेक्ट चूल्हा, और एक और याद रखिएगा स्मार्ट प्रोजेक्ट। ठीक है, अगर बात यहीं पे मध्य प्रदेश की करते हैं तो साथ ही साथ चरण पादुका के साथ साथ आप याद और याद रखिएगा एक छात्र एक वृक्ष, एक छात्र एक वृक्ष योजना, स्वाभिमान योजना और बंधन योजना, ये तीनों मध्य प्रदेश से। अगर हम बात गुजरात की करते हैं तो गुजरात से याद रखिएगा सूर्य साक्षी किसान योजना, सूर्य साक्षी किसान योजना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत में तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में आरंभ की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, जहांगीर के टाइम में। जहांगीर से कुछ इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, जहांगीर ने ही पांचवें सिख गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवा दिया था। पांचवें सिख गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवा दिया था। जहांगीर ने ही आगरा में एक चित्रणशाला का निर्माण करवाया था। आगरा में चित्रणशाला का निर्माण जहांगीर ने करवाया था। फिर साथ ही साथ याद रखिएगा इसके जहांगीर के मकबरा का निर्माण नूरजहां ने करवाया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, Chittaranjan Das. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शिवा समुद्रम पन बिजली योजना कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, कावेरी नदी पर। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कृष्णा नदी की तो कृष्णा नदी पे याद रखिएगा नागार्जुन सागर परियोजना है। ठीक है, तो नर्मदा नदी की बात करते हैं तो इस पे नर्मदा सागर परियोजना है। और अगर महानदी की बात करते हैं तो इस पे महानदी डेल्टा परियोजना है। ठीक है, क्या है? महानदी डेल्टा परियोजना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
कुतुब मीनार का निर्माण करवाया किसने करवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। देखिए अगर बात करते हैं तो निर्माण स्टार्ट कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, लेकिन निर्माण का काम जो पूरा करवाया था वो इल्तुतमिश ने करवाया था। देखिए यहाँ पे एक और चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लोग ये सोचते हैं कि कुतुब मीनार जो नाम रखा गया था वो कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम था, इसीलिए उसने अपने नाम पे कुतुब मीनार रख दिया था। तो नहीं, ऐसा बात नहीं है। ये जो कुतुब मीनार है ये एक सूफी संत के नाम पे रखा गया था, जो सूफी संत का नाम था कुतुबुद्दीन बख्तियार। नाम याद रखिएगा, कभी-कभी कोई एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि किसके नाम पे कुतुब मीनार का नाम रखा गया था, तो एक सूफी संत थे कुतुबुद्दीन बख्तियार, इन्हीं के नाम पे कुतुब मीनार के नाम रखा गया था, ना कि कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम पे रखा गया था। ठीक है, साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक की, तो इसको लाख बख्श भी कहा जाता है, लाख बख्श भी कहा जाता है और पील बख्श भी कहा जाता है। देखिए लाख बख्श का मतलब होता है लाखों का दान करने वाला, और पील बख्श का मतलब होता है हाथियों का दान करने वाला। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वायु में पीतल का रंग फीका पड़ जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, hydrogen sulphide. देखिए पीतल की अगर हम बात करते हैं तो पीतल होता क्या है? पीतल क्या है? जिंक और कॉपर का एक एलॉय है। जिंक और कॉपर मिला के हम पीतल बनाते हैं। और पीतल में जो मौजूद कॉपर रहता है ये हवा में मौजूद ऑक्सीजन के साथ रासायनिक अभिक्रिया कर लेता है और इसी के कारण क्या होता है, उसका रंग फीका पड़ जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज प्रणाली भारत के किस राज्य ने सबसे पहले लागू की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, राजस्थान। और राजस्थान में भी कहाँ हुआ था? तो राजस्थान में हुआ था नागौर जिला में। नागौर जिला में हुआ था। और कब हुआ था? 2 अक्टूबर 1959 को हुआ था। ठीक है, और उसके बाद फिर दूसरा राज्य कौन है? तो 11 अक्टूबर 1959 को हो गया था। किसको, किसमें? आंध्र प्रदेश में। याद रखिएगा, कभी-कभी यह भी पूछा जाता है कि पूर्ण रूप से किस राज्य में लागू किया गया था, तब राजस्थान ना हो कि उसका आंसर आंध्र प्रदेश हो जाएगा। ठीक है, अगर बात हम पंचायती राज प्रणाली की करते हैं तो ये पंचायती राज प्रणाली है, ये अनुच्छेद 243 में है। ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन से है और भाग 9 में है। ठीक है, भाग 9 में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास के पौधे का वंशीय नाम मतलब जेनरिक नेम क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, गैस्पियम। ठीक है, अगर ट्रिटिकम एक्सट्रीमम की बात करते हैं तो ये गेहूं के पौधे का जेनरिक नाम है। एरिकिस हाइपोजिया की बात करते हैं तो ये किसका है? ये मूंगफली के पौधे का जेनरिक नेम है। और मैंगफीरो इंडिका तो आप लोगों को पता ही होगा कि ये आम का है।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से चतुर्थ वर्ग यानी फोर्थ स्टेट किसे कहा जाता है? तो तीन स्टेट तो आपको पता ही है कि न्यायपालिका, विधायिका और कार्यपालिका को कहा जाता है। तो इससे जो फोर्थ होगा वो किसको कहा जाता है? वो मीडिया को कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने मुद्रास्फीति को बचाने के लिए अपने देश की मुद्रा का नाम बदल दिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ईरान। देखिए ये करंट का क्वेश्चन है, अभी के डेट में कोरोना वायरस के चलते इकोनॉमिक क्राइसिस आया हुआ है, तो इसलिए जो ये ईरान है ये अपने करेंसी का नाम बदल दिया है। पहले यहाँ की करेंसी का नाम था रियाल और अब इसने नाम बदल के कर दिया टोमन। क्या कर दिया? टोमन। और ये याद रखिएगा कि एक टोमन में एक हज़ार रियाल होता है, एक हज़ार रियाल होता है। ठीक है, एक हज़ार नहीं सॉरी दस हज़ार रियाल होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विशाखापट्टनम में गैस लीक होने से ग्यारह लोगों की मौत हुई है, यहाँ कौन सी गैस लीक हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, styrene gas. ठीक है, ये स्टायरीन गैस थी। एक चीज, एक गैस से रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भोपाल गैस त्रासदी में कौन सा गैस रिलीज हुआ था? तब भोपाल गैस त्रासदी में हुआ था मिथाइल आइसोसाइनेट। ठीक है, और ये कब हुआ था भोपाल गैस त्रासदी? उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। ठीक है, ये जो विशाखापट्टनम है यहाँ की अगर हम बात करते हैं तो यही हमारा क्या हुआ है, रेलवे का अठारहवां नया जोन बना है। कब? दो हज़ार उन्नीस में। जो अठारहवें जोन का नया नाम है क्या है? दक्षिण तट रेलवे। क्या नाम है? दक्षिण तट रेलवे। और इस जो नया जोन बना है अठारहवां जोन दक्षिण तट रेलवे, इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय भी विशाखापट्टनम में ही है। ठीक है, ये जो कंपनी थी, ये कंपनी का नाम है एलजी पॉलीमर। ठीक है, पहले ये हिंदुस्तान पॉलीमर थी, फिर बाद में इसे कंपनी ने एलजी पॉलीमर ने खरीद लिया था, तो अब इसका नाम एलजी पॉलीमर है। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं आंध्र प्रदेश की, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं आंध्र प्रदेश के, तो आंध्र प्रदेश के सीएम कौन है? आंध्र प्रदेश के सीएम है जगमोहन रेड्डी। और अगर गवर्नर की बात करते हैं तो गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एफआईआर दर्ज करवाने के लिए एफआईआर आपके द्वार योजना लॉन्च की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D, Madhya Pradesh. ठीक है, चलिए अगर बात हम लोग करते हैं यहाँ पे मध्य प्रदेश की, मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान है। और अगर राज्यपाल की बात करते हैं तो यहाँ के राज्यपाल कौन है? लालजी टंडन है। कौन है? लालजी टंडन है। ठीक है, देखिए इन भोपाल मतलब मध्य प्रदेश में भी अभी दो शहर में बस इंदौर और भोपाल में लागू किया गया है ये योजना। इंदौर और भोपाल में, कि इंदौर और भोपाल पुलिस घर जा जाकर एफआईआर लिखेंगे। ठीक है, इस योजना को पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे शुरू किया गया है। चलिए अगर बात कर लेते हैं और ऑप्शंस की, तो राजस्थान की अगर बात करते हैं तो राजस्थान से कुछ योजना इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। एक तो है अन्नपूर्णा दुग्ध योजना, अन्नपूर्णा दुग्ध योजना।
और एक और याद रखिएगा जन सूचना पोर्टल, जन सूचना पोर्टल, ये दोनों राजस्थान ने लॉन्च किया है। ठीक है, अगर बात करते हैं पंजाब की, तो पंजाब का एक बहुत इंपॉर्टेंट है सरबत सेहत बीमा योजना, सरबत सेहत बीमा योजना, याद रखिएगा। ठीक है, अगर बात कर लेते हैं हम हरियाणा की, तो हरियाणा से याद रखिएगा गोवर्धन योजना, गोवर्धन योजना और जल ही जीवन है योजना, जल ही जीवन योजना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी 299। देखिए, देश विभाजन के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन 31 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। देश विभाजन के बाद 31 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था और इसमें जो कुल कुल संख्या थे वो दो सौ निन्यानवे था। ठीक है, अगर ये जो दो सौ निन्यानवे था, इसमें अगर हम लोग प्रांतीय सदस्य की बात करते हैं, प्रांत से जो सदस्य थे वो दो सौ उनतीस थे, और अगर देसी रियासतों की बात करते हैं, देसी रियासतों सदस्यों की संख्या सत्तर थी और टोटल मिला के दो सौ निन्यानवे थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य के काले चावल को जीआई टैग मिला है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए मणिपुर। ठीक है, देखिए मणिपुर का काले चावल को अभी जीआई टैग दिया गया है। ये जो सबसे पहले इसका याद रखिएगा कि इसमें जो काला रंग होता है, मतलब चावल का काला रंग होता है, वजन में भी थोड़ा नॉर्मल चावल से ये भारी होता है। तो ये जो काला चावल होता है ये किसके कारण होता है? तो इसमें एक प्रेजेंट होता है एंथोसाइनिन एजेंट, याद रखिएगा एंथोसाइनिन एजेंट, और इसी के कारण इसका रंग क्या होता है, काला हो जाता है। ठीक है, चलिए अगर हम बात कर लेते हैं और ऑप्शंस की, तो अगर मिजोरम की बात करते हैं तो जितना सॉल वाला चीज़ है वो सब मिजोरम का है जिसको जीआई टैग मिला, याद रखिएगा। जैसे कि as for example Pandum shawl, Hamram shawl, जितना भी सॉल है सब मिजोरम का होगा। अगर हम बात कर लेते हैं बिहार की, तो बिहार का याद रखिएगा सिलाब खाजा, कतरनी चावल, शाही लीची, ये सब बिहार का है। अगर बात करते हैं गुजरात का, तो गुजरात का एक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, जो है Pethapur block printing, Pethapur block printing है। और ये जो जीआई टैग की अगर हम बात करते हैं तो ये जीआई टैग क्या होता है, दस वर्ष के लिए वैलिड रहता है और भारत में सबसे पहले दार्जिलिंग चाय को जीआई टैग दिया गया था। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस दो भागों गरम दल और नरम दल में विभाजित हो गई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए सूरत अधिवेशन में। ठीक है, सूरत अधिवेशन में क्या हुआ था कि कांग्रेस का प्रथम विभाजन हो गया था गरम दल और नरम दल में। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि सूरत अधिवेशन कौन से साल हुआ था? तो 1907 में हुआ था। और कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि वो सूरत अधिवेशन जिस अधिवेशन में कांग्रेस के दो भाग हो गए थे उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो उसकी अध्यक्षता किए थे रास बिहारी घोष। नाम याद रखिएगा, रास बिहारी घोष। ठीक है, अब इसके साथ साथ ये भी फिर बाद में क्या हुआ था, कुछ दिन बाद जाके ये गरम दल और नरम दल साथ में आ गए थे। तो ये याद रखिएगा कब ये साथ में आए थे, तो ये साथ में आए थे 1916 में, 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। ठीक है, और 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? अंबिका चरण मजूमदार ने, अंबिका चरण मजूमदार ने। और इसी अधिवेशन में पहली बार बोला गया था स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। ठीक है, और 1906 के कलकत्ता अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी किए थे, उसमें स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था। तो ये याद रखिएगा कि विभाजन हुआ था 1907 के सूरत अधिवेशन में जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने किए थे, और फिर दोनों साथ मिल गए थे नरम दल और गरम दल 1916 के लखनऊ अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने किया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा अष्टक की रचना किसने की थी जिसे शास्त्रों का सार भी कहा गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, चैतन्य ने। ठीक है, किसने? चैतन्य ने। अगर हम बात करते हैं चैतन्य की, तो इनसे इंपॉर्टेंट एक और चीज याद रखिएगा कि इन्होंने क्या किया था, गोसाई संघ की स्थापना की थी, गोसाई संघ की स्थापना की थी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं और ऑप्शंस की। अगर हम मीराबाई की बात करते हैं तो मीराबाई के गुरु कौन थे? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि मीराबाई के गुरु कौन थे, तो याद रखिएगा मीराबाई के गुरु थे रैदास। ठीक है, और इस मीराबाई से एक और चीज इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, इनकी जो तुलना होती है वो सूफी महिला रबिया से की जाती है, सूफी महिला रबिया से की जाती है इनकी तुलना। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे तुलसीदास जी की कर लेते हैं तो तुलसीदास से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक पूछा जाता है, इनने क्या किया था, 1575 में रामचरितमानस की रचना की थी, रामचरितमानस की रचना की थी और किस भाषा में? अवधी भाषा में। ठीक है, अवधी भाषा में। साथ ही साथ इन्हें टोटल ऐसा माना जाता है कि तुलसीदास ने 25 रचनाएं की थी, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट रचना आपको याद रखना होगा, जैसे कि विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, ये सब इनके कुछ प्रमुख रचना थे। ठीक है, गीतावली, ये सब इनके कुछ प्रमुख रचना थे। इनसे एक और चीज याद रखिएगा तुलसीदास से कि इसने शैव एवं वैष्णव के बीच एकता स्थापित किया था। किसके बीच? शैव और वैष्णव जो धर्म थे उनके बीच इनने क्या किया था, एकता स्थापित किया था। ठीक है, चलिए अगर बात हम यहाँ पे कबीर की कर लेते हैं तो इनसे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि कबीर की बानी के संग्रह को किस नाम से जाना जाता है? तो कबीर की जो बानी का संग्रह है उनको बीजक नाम से जाना जाता है, बीजक नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, और एक और चीज याद रखिएगा कि कबीर के जो उपदेश थे उनको बोला जाता है शब्द। ठीक है, शब्द बोला जाता है। और इसको ये कहाँ संग्रहित है? सिखों के आदि ग्रंथ में संग्रहित भी है ये शब्द, कबीर के जो उपदेश है वो। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद जयपुर में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C doctor Pattabhi Sitaramayya. ठीक है, देखिए अगर लेकिन क्वेश्चन ये पूछा जाए कि स्वतंत्रता के समय कौन थे, तब आंसर हो जाएगा जेबी कृपलानी। ठीक है, क्यों? क्योंकि जेबी कृपलानी कब बने थे? 1946 में बने थे मेरठ में। ठीक है, 1946 के बाद 1947 में कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ था और फिर जाके हुआ 1948 में अधिवेशन, और 1948 में जो अधिवेशन हुआ उसमें बने डॉक्टर पटाभी सीतारमैया। तो स्वतंत्रता के बाद जो जयपुर में आयोजित हुआ था, अगर वो पूछेगा तो पटाभी सीतारमैया हो जाएगा, और स्वतंत्रता के समय पूछेगा यानी 1947 की बात कर रहा है, तब हो जाएगा जेबी कृपलानी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत का रामानुज के योग अद्वैतवाद में विश्वास नहीं था और उन्होंने द्वैतवाद के सिद्धांत पर बल दिया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए माधवाचार्य। ठीक है, क्या नाम था इनका? माधवाचार्य। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे दूसरे ऑप्शंस की। अगर रामानंद की बात करते हैं तो रामानंद के याद रखिएगा कि इनके बारह शिष्य थे। ठीक है, रामानंद के बारह शिष्य थे जिनमें दो महिला थी, और रामानंद ही जो थे वो पहली बार हिंदी भाषा में भक्ति का प्रचार किए थे। ठीक है, और इनको एक श्रेय भी दिया जाता है कि भक्ति आंदोलन को ये दक्षिण भारत से उत्तर भारत में प्रसारित किए थे। दक्षिण भारत से उत्तर भारत में इन्होंने प्रसारित किया था। ठीक है, चलिए अगर बलवाचार्य की बात करते हैं तो बलवाचार्य का मत याद रखिएगा, इनका जो मत था वो था शुद्ध द्वैतवाद, शुद्ध द्वैतवाद। ठीक है, बहुत बार इन सब का मत पूछा जाता है कि बलवाचार्य का मत क्या था, चैतन्य का मत क्या था, तो बलवाचार्य का मत याद रखिएगा शुद्ध द्वैतवाद था। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस देश ने विश्व के पहले मानवाधिकार चैनल की शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी ब्रिटेन ने। ठीक है, अगर हम ब्रिटेन की बात करते हैं तो ब्रिटेन की राजधानी है लंदन, इसकी जो करेंसी है वो है पाउंड स्टर्लिंग। अगर हम बात कर लेते हैं चाइना की, तो चाइना की राजधानी है बीजिंग, इसकी करेंसी है युआन, इसकी एक और करेंसी है रेनमिनबी। ठीक है, जापान की बात करते हैं तो जापान की राजधानी है टोक्यो, इसकी करेंसी है येन। सऊदी अरब की अगर बात करते हैं तो इसकी राजधानी है रियाद और इसकी जो करेंसी है वो है सऊदी रियाल। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरी का जगन्नाथ मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है कृष्ण को, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, पुरी की अगर बात करते हैं तो पुरी कहाँ लोकेटेड है? पुरी उड़ीसा में है। अगर हम उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक है।
और इनके गवर्नर कौन है अभी उड़ीसा के? तो अभी प्रेजेंट में उड़ीसा के गवर्नर जो हैं वो हैं गणेशी लाल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस ग्रंथि से एंजाइम तथा हार्मोन दोनों का स्राव होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अग्नाशय। और इस अग्नाशय को हम लोग क्या बोलते हैं? पैनक्रियाज बोलते हैं। कभी-कभी इंग्लिश में भी ऑप्शन लिखा रहता है तो नाम याद रखिएगा, पैनक्रियाज बोलते हैं। ठीक है, और ये जो पैनक्रियाज है ये मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगर पहली सबसे बड़ी ग्रंथि पूछ दिया तो क्या होगा? तब क्या हो जाएगा? तब यकृत हो जाएगा, जिसको हम लोग लीवर बोलते हैं। ठीक है, वो पहली सबसे बड़ी ग्रंथि है और जो पैनक्रियाज है वो दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। और इस पैनक्रियाज को एक चीज और भी बोला जाता है, क्या बोला जाता है? पूर्ण पाचक रस, पूर्ण पाचक रस भी कहा जाता है पैनक्रियाज को। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं अगर हम लोग पीयूष ग्रंथि की, तो पीयूष ग्रंथि को क्या बोला जाता है? पीयूष ग्रंथि को बोला जाता है पिट्यूटरी ग्लैंड। ठीक है, जिसको कि हम लोग क्या जानते हैं, मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, यानी मास्टर ग्रंथि के भी नाम से जाना जाता है। और इसका जो वेट होता है वो लगभग 0.6 ग्राम के बराबर होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजल झरना कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, वेनेजुएला में। वेनेज और ये वेनेजुएला है कहाँ? ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में है, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में। ठीक है, और यही वेनेजुएला से एक और इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, वेनेजुएला कहाँ स्थित है? गुआना पठार में, गुआना पठार। ठीक है, और कहाँ? कैरो नदी पे, कैरो नदी पर स्थित है। ठीक है, और ये जो एंजेलिना झर-, झरना है इसकी जो हाइट है, ऊंचाई है, ये लमसम लमसम 979 मीटर के अप्रॉक्स है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत कार्यक्रम की पहली कार्यशाला कहाँ आयोजित की गई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शिमला। देखिए, लेकिन अगर ये पूछा जाएगा कि आयुष्मान भारत योजना कहाँ से शुरू की गई थी, तब ये शुरू की गई थी पर हमारे प्रधानमंत्री ने 14 अप्रैल 2018 को, 14 अप्रैल 2018 को छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिला से शुरू किए थे। ठीक है, याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले से। लेकिन इसकी पहली कार्यशाला आयोजित हुई थी शिमला में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। ठीक है, अगर हम मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट की बात कर लेते हैं तो 2019 में जो मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट था उसमें भारत का स्थान था एक सौ उनतीसवां और प्रथम देश था यानी टॉप पे था नॉर्वे। ठीक है, पहला स्थान था नॉर्वे का। अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट विश्व बैंक की, तो विश्व बैंक भी कुछ जारी करता है, वो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस।
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। और एक और चीज इससे याद रखिएगा, मानव पूंजी सूचकांक, मानव पूंजी सूचकांक, ये दोनों जारी करता है विश्व बैंक। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूदान आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है विनोबा भावे, यानी ऑप्शन नंबर बी। और ये कब शुरू किया गया था? ये शुरू किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में। ठीक है, चलिए, और उन्नीस सौ इक्यावन में कहाँ शुरू किया गया था? नलगोंडा में शुरू किया गया था, जो कि अभी तेलंगाना में है। ठीक है, और सबसे इसे एक चीज़ और याद रखिएगा कि सबसे पहले जमीन किसने भूमि दान में दिया था भूदान आंदोलन में, तो उनका नाम था रामचंद्र रेड्डी। रामचंद्र रेड्डी, यही ने क्या, यही सबसे पहले भूमि अपनी दान में दिए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मैंगनीज खान कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राजील। ठीक है, लेकिन देखिए ब्राजील का अगर मैंगनीज उत्पादक में स्थान पूछेगा तो मैंगनीज उत्पादक में उसका तीसरा स्थान हो जाएगा, लेकिन सबसे बड़ा अगर खान पूछेगा कहाँ स्थित है तब ब्राजील में स्थित है। ठीक है, अब ब्राजील है कहाँ, तो ये तो आप लोगों को पता ही होगा कि दक्षिणी अमेरिका में ब्राजील स्थित है। और ब्राजील से एक और चीज़ याद रखिएगा कि ब्राजील जो है विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादन करने वाला भी देश है, सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादन करने वाला विश्व का देश भी है ब्राजील। ठीक है, अब ब्राजील का एक जगह याद रखिएगा, इटाबीरा। कहाँ? इटाबीरा। और ये जो इटाबीरा है ये लौह अयस्क खनन का केंद्र है, इसलिए ये प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, 15 मार्च। ठीक है, देखिए मार्च से इंपॉर्टेंट कुछ और चीज याद रखिएगा आप, जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। एक बार एक याद रखिएगा 20 मार्च को, 20 मार्च को मनाया जाता है विश्व खुशहाली दिवस, विश्व खुशहाली दिवस। ठीक है, उसके बाद याद रखिएगा 23 मार्च, 23 मार्च तो पता ही आप लोगों को होगा, शहीद दिवस। और उसके बाद है 24 मार्च, 24 मार्च को मनाया जाता है विश्व टीबी दिवस। क्लियर है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जेंटीना का हृदय किसे कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पंपास। देखिए पंपास है क्या? पंपास घास का मैदान है, घास का मैदान है जो अर्जेंटीना में विस्तृत है, इसीलिए अर्जेंटीना का हृदय इसको कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवित्र संधि निम्न में से किन देशों के बीच हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, Austria, Britain, रूस और प्रसा, इसके बीच में ही पवित्र संधि हुई थी। ठीक है, चलिए तो कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching. और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि इसी तरह से आप लोगों का यूजफुल कंटेंट का वीडियो आप लोगों को मिलता रहे। Take care.